नमस्कार, मैं वो सुकंती और सुकंती का किचेन में स्वागत है और आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू में ठीका सब्जी तो इचेन, आप लोग मेरी साथ न्गेम एका लाए तो बनाने के लिए मैं शुरू करती है , आप लोग सब लोग आपके सब्जी और में आये तो सुरू करते हैं अलुमेथी के सब्जी रनाने के लिए जो चलो सुरू करते हैं मैंने कड़ाई ले लिया है और गया सवन कर देते हैं कि अब लुट करेशन कर दिया करेश गराम हो रहे हैं करेशन कर देते हैं करेशन मेरा गराम हो गया है तेल ले लेती हूं तेल गरम हो गया है अब हम इसमें थोड़ी से जीरा डालेंगे तेल गरम हो गया है जीरा डाल दिया और अलू में थी बनाने के लिए मैंने किन-किन ये राल डाल देती हूं जाताने में दिए वाव जाख़ाज होते हैं कि अरफेशन को चिर लेशन ब्राउन हो चुका है हुआ उसका तलक्तिया चुगया है तो कति हुए प्यांच बारी बारी काटके लिए था देखिए आपिकी ब्राउन टालूँगी इसमें इसका ख़नांगे उसको भी ठोड़ा भराउन होने तर तो प्रबूनांगे इसमें कर देंगे इसको कि यह स्टेज कर देंगे कि प्यांच ब्राउन हने शुरू हो गया है थोड़ा कलर्टेश हो रही है और थोड़ा यह कलर्टेश होगा तब लाल भ्राउन हो जाएगा अच्छे से ब्राउन हो जाएगा तब वह अब हुआ इसमें सब्जी जराएगे और थोड़ा भूनने देते हैं प्यांच को मेरी प्यांच जो है मसाला है अच्छे से भून गया है अब हम इसमें च्छी जटी इने 5 आलू ले लिया था उसको बारी कट लिया है उसको डाल देंगे अभी इस तरह काटे आप लोग आपको बड़ा चाहिए तो बड़ा पीस पर काट लिए दिशो में काट लिए मैं चोटी होटा है तो इस तरह में दाल देती हूं अब इसके में मैसी भी डाल देती हूं देखें अच्छे से चार प्रांस पानी से मैंने धोर के रख दिया था और बड़ी बड़ी है इसके मीदाव दाल देती है आली दिकास पर आईयली आपकरों जब स्टूपी मिलादें ये ज़िन दी माचब देतें ज़िन कि अविलादें ये लिग मिलादें ज़िए धार जब देतें सब्जी को अच्छा दोस्तों इसमें मनें नमक नहीं डाला है तो इसमें कुछ और मसला डालूंगी तो चले डालते हैं स्वादनी सरनमा फॉरी सिद्धें पाउड़र लेखैने कि मुझे अच्छा लगता है थोड़ा सा आलू में कलर आजाए तो अच्छा लगता है और कि मैं हल्दी नहीं डालती हूं बस बाकी डानिया पाउडर थोड़ा लाल में पाउडर तिक्षी वाली और बस अली डालाएं इसको अच्छे से मिला देंगे शुआदर नमक डाल दिया है और इसको अभी इसको ड़क ड़क पकाएंगे थोड़ी थोड़ी देर में इसको त्वेट करते रहेंगे कराई में बहुत वड़ा धाकन लग जाएं इसमें छोटा धाकन लगाती हूं दालती हूं थोड़ी थोड़ी देल में रचेक करते रहें ना है काकी सब्जी चित्के नहीं जब तब ना पाती हूं हम सब्जी को चेक कर लेते हैं देखिए कलर भी चेक होने लगी है और सब्जी भी अच्छे-चे पढ़ने लगी है इसे मिला देंगे इसको और थोड़ा का अच्छे करते रहें जब तब सब्जी त्यार ना हो तक भी आन रखना है इसको मिला दिया अलू पका की नहीं पका तो चेक कर लेते हैं और फूरी सीट पकाना पड़ेगा जब तब आलू ना पके तो साग भी अच्छे से पका नहीं है और 6-7 मिनिट लगेगा अब धाब देते हैं और अभी पकने देते हैं थोड़ी दे तो सब्जी को चेक करते हैं वाव कितने अच्छे से सब्जी बन के त्यार हो रही है दिखिए है ना बहुत अच्छा सब्जी बन के त्यार हो रहा है मेरा तो मुह से पानी आ रहा है अब इसे है अलू मेती की सब्जी जो है मेरे फेबरेट है जब्रेश सब्जी है एक बाद ज़रूर ट्राइब करना इस तरह बढाने के लिए अब इसमें हम थोड़ा खाटाई डालेंगे अब चुर्पावडर इसमें एक छोटी स्कून डालेंगे ज्यादा डालेंगे तो मेती का सुवाद है न चला जाएगा इसलिए ठीक ठाट डालेंगे सुवाद अनुसार ठाटाई वैं टामाटर नहीं डाल गी हूं इसमें अब इसको हम मिला देंगे अच्छे से इस तरह मिला देंगे और इसको हम ऐसे ठैला देंगे फड़ा इसको क्रिस्पी टैप करेंगे सब्जी अच्छे से पक गया है अभी हम इसको खुड़ा क्रिक्ष्पी करना है तक पटासा तो ऐसे हम धिमा आच में खुले आच में पकाएंगे अलग बिना धाकन को पकाईए थोड़ी देर तो फिर सब्जी को मिला देते हैं इसको मेरा सब्जी त्यार हो गया बनके इतना बढ़ियां दीट रहे ना मुह में पानी आता होगा बिवी मुझे तो आ रहा है पानी बहुत बढ़ियां लग रहा है दिखने में भी खाने में भी बहुत टेस्टी मैं चेक करके बता आती हूं अभी सब्जी त्यार हो गया गेस बन कतेते हैं सब्जी बनके त्यार हो गया है आये तो हम एक बल्म में बर्दन में निकाल कर रखेंगे बस देंगे देखें कितना बढ़ियां बनके त्यार हो गया है सब्जी आरा ना पानी खाने का मन कर रहा है मुझे दो बहुत मन कर रहा है खाने के लिए बहुत इस्वादिस आलो मेति की सब्जी त्यार होके त्यार हुआ है ऐसा है तर्ट देते हैं आज की वीडियो रेसिपी अच्छा लगा हो तो लाइक करना सब्सक्राइब करना और शेर भी कर देना और प्लीज मुझे सपट करिएगा और बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें बेल आइकन को भी दबा देजे का कि जब भी मैं नाया वीडियो डालू तो उसका नोटिफेशन आपके पास पहुंच सके और तक तक के लिए बाई बाई आज के रेसिपी में इतना ही और नाया वीडियो बनाओंगी फिर मिलूंगी आप आप लोगों के साथ बाई बाई